तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राहुल कुमार। आज के इस वीडियो में BSSC 2nd inter level का जो हाल फिलहाल में नोटिफिकेशन आउट हुआ था, जिसमें बोला गया था कि कुछ ऐसे लोग हैं जिनका कि एग्जामिनेशन फ़ी payment होने के बाद लौट गया है, उनको फिर से payment करना है, ठीक है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि बहुत ऐसे लोग हैं जिनको ये नहीं पता चल पा रहा है कि उनका भी payment लौटा है या नहीं लौटा है। इसका कारण यही है कि वो साइबर कैफ़े के थ्रू payment किए थे या किसी अदर थर्ड पार्टी से payment करवाए थे, तो इसलिए उनको पता नहीं चल रहा और बहुत सारा प्रॉब्लम है, दिमाग में बहुत सारा बातें आ रही है, क्योंकि उस नोटिफिकेशन में ये बोला गया था कि अगर payment नहीं होता है तो आपको एग्जामिनेशन से रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसी के बारे में डिटेल में बताने वाले हैं, वीडियो में अंत तक बने रहना। नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम का वैकेंसी आता है या और कुछ भी आता है तो उसके बारे में इस, इस चैनल पे आपको बताते जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो देखो प्रॉब्लम कहाँ से स्टार्ट हुआ है, जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है कि payment बहुत सारे लोगों का एग्जामिनेशन फ़ी लौट चुका है। तो प्रॉब्लम ये हो रहा है कि बहुत सारे लोगों को पता नहीं चल रहा कि उनका payment लौटा है या नहीं लौटा है, और क्योंकि साइबर कैफ़े वाले अच्छी तरीके से बता नहीं पा रहे, ठीक है। और बहुत ऐसे लोग हैं जिनका कि जो कि खुद से payment किए थे तो उनका उनको तो खुद से पता चल रहा है। तो वो बहुत सारे लोगों ने बताया कि भैया मेरा तो खुद से payment किए थे तो अकाउंट चेक किए तो वैसा कुछ रिटर्न नहीं हुआ है, तो क्या हमको payment करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो आपको payment नहीं करना चाहिए, इतना भी डरना नहीं है, ठीक है, या फालतू का payment कर दिए। हाँ, प्रॉब्लम उनके लिए है जिनको कि पता ही नहीं चल रहा कि साइबर कैफ़े वाले आ, बता नहीं रहे ठीक से कि payment हुआ है या payment लौटा है नहीं लौटा है। देखो वैसे भी मेरे हिसाब से साइबर कैफ़े वाले उतना भी ध्यान नहीं रख रखिएगा, क्योंकि उनके पास बहुत सारे लोगों का फॉर्म फिल होता है और अदर अदर चीज़ों का फॉर्म फिल होते रहता है। इस वजह से क्या कहता है कि वो उतना ध्यान भी नहीं करेगा, ठीक है। उसके अकाउंट से तो बहुत सारा ट्रांजेक्शन होता है, बहुत सारा पैसा लौटता है। जैसे वो लोग ये भी रेलवे टिकट भी बुकिंग होता है, नहीं भी होता है वो बुकिंग तो वो पैसा लौटता है। तो ऐसा सब कुछ उन लोगों के साथ रहता है। और कौन बताएगा जान के, मान लो पाँच छः सौ रुपया लौट गया तो उसको ही फ़ायदा है ना, मान लो, ठीक है। तो इस वजह से वो ठीक से बताएगा भी नहीं। तो मेरा यही कहना है कि अगर आपको डर लगता है, ठीक है, कि आपका payment लौटा है या नहीं लौटा है, और एक आप अच्छे कैंडिडेट हो, आपको एग्ज़ाम देना है, आपको लग रहा है कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो आप पाँच छः सौ रुपया का बात है, उतना फ़ी करना है जितना कि जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो और आपको जितना payment लगता है, ठीक है। बाकी बात एस सी एस टी इन लोगों के लिए तो फ्री है, और ऐसा सुनते हैं कि गर्ल्स कैंडिडेट के लिए भी फ्री है, तो फिर जिसका फ्री नहीं है उन लोगों को थोड़ा इस पर विचार करना चाहिए। बाकी बात मेरे को तो ऐसा लगता है क्योंकि बहुत सारे लोगों ने लेटर भी इस बारे में लिखा कि, कि कमीशन को कि एक्चुअल में पता नहीं चला है, या एक लिस्ट निकाल लीजिए जिससे कि लोगों को पता चले कि किसका payment लौटा है या किसका payment नहीं होता है हुआ है। तो अब देखो कमीशन अगर BSSC अगर इसके बारे में लिस्ट निकालती है तो बहुत अच्छा बात है। और बाकी बात अभी एक दो दिन आप लोग रुक जाओ, क्योंकि नौ तक वो लोग payment लेगा तो तीन चार तारीख से payment करना स्टार्ट करना अगर आपको लगता है कि आपको payment करना चाहिए। बाकी बात मेरा कोई इसमें ये नहीं है कि आपको payment कर ही दो, अगर payment नहीं हुआ है तो भी करो। Payment कैसे करना है, जैसा बोला गया है उस नोटिफिकेशन में कि ड्राफ्ट खरीदना है। ड्राफ्ट आपको मिलेगा कहाँ, कोई भी स्टेट बैंक या कोई भी बैंक में आप जाओ वहाँ पे ड्राफ्ट आपको मिल जाएगा। ड्राफ्ट जो है बिहार सचिव जो है BSSC के सचिव के नाम से बनाना है। अगर आपको पता नहीं चला कि किसके नाम से लिखना है तो आप नोटिफिकेशन जब आप डाउनलोड करोगे तो उसमें लिखा हुआ है कि किसके नाम से डालना है, तो आप चलो डाल दिए। फिर कैसे पता चलेगा कि वो आप ही ने payment लिया है, तो उसके लिए हो सकता है अगर उसमें लिखने का ड्राफ्ट में जगह होगा तो ठीक है, नहीं तो अलग से उसमें एक लेटर, ठीक है, बना के जिसमें आप जितना अपना आइडेंटिटी प्रूफ दे सकते हो, क्या-क्या दे सकते हो, आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा या फिर आपका आधार नंबर होगा, पैन कार्ड नंबर होगा, फादर्स नेम होगा, डेट ऑफ बर्थ होगा, आपका नाम होगा। ये एक लेटर सादा पेपर में इतना चीज लिख के उसके साथ पिन अप करके बाय पोस्ट अगर आप भेजना चाहते हो तो जरूर भेज दो। बाय पोस्ट जो भी भेजना चाहता है कम से कम दो से तीन दिन का टाइम जरूर ले, ठीक है। पटना भी पहुंचाने में दो से तीन दिन या एक दो दिन लेगा, लेकिन दो से तीन दिन भी हो सकता है, ठीक है। इसलिए कम से कम तीन से चार दिन का टाइम लेके चले, बाय पोस्ट कर दे। और देखो अगर आपका payment हो गया होगा और BSSC सच में ईमानदार होगी तो वो ड्राफ्ट आपका लौटा देगा, फिर आप जाके स्टेट बैंक से उसको भजा सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि ड्राफ्ट मिल गया तो अगर payment हो गया होगा वहाँ तो फिर क्या दिक्कत होगा। देखो payment अगर हो गया होगा, आपका payment एग्जामिनेशन फ़ी नहीं लौटा होगा और आप दोबारा कर दोगे तो हो सकता है वो लोग लौटा दे, ठीक है। और अगर लौटाएगा तो बैंक में जाके आप उसको फिर से कुछ पैसा काटेगा जो उसका रहता है कमीशन, वो काट के फिर आपको फिर से शायद दे देता है। और अगर वो रख लिया तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, पाँच छः सौ रुपया ही जाएगा ना। और प्रॉब्लम इससे कुछ नहीं होगा। बहुत सारे ऐसे लोगों को लगेगा कि अरे दो बार payment हो जाएगा, बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, तो भाई प्रॉब्लम इससे कुछ नहीं होगा। दो बार payment कब होता है, जब आप दो रजिस्ट्रेशन नंबर डालते हैं। ऑनलाइन में प्रॉब्लम है, अगर ऑनलाइन payment करने के लिए बोलता है दो बार हो जाता है तो प्रॉब्लम है, लेकिन ये ऑफलाइन मोड है तो इसमें दो बार होने का कोई चांसेस तो है ही नहीं, ठीक है। अगर दो बार हो भी जाएगा तो वो आपको रिजेक्ट नहीं कर पाएगा, क्योंकि उनको तो सब पता हुआ है कि किन लोगों का payment हुआ है या किन लोगों का नहीं हुआ है। तो वो तो लिस्ट जैसे आप इधर से ड्राफ्ट भेजोगे तो वो तो चेक करेंगे ना, ऐसा नहीं है ना कि वो वो चेक नहीं करेंगे। आप जैसे payment भेजोगे वो चेक करेंगे, अगर आपका payment हुआ रहेगा तो वो लौटा देंगे या फिर रख भी सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके पास तो सारा लिस्ट होगा ही कि किसका हुआ है या किसका नहीं हुआ। ऐसे तुक्केबाजी में वो नोटिफिकेशन नहीं निकाला होगा, ठीक है। तो बाकी बात सब कुछ आप थोड़ा सोच समझ के कर लेना। अगर payment कर भी दोगे तो उसमें कोई बड़ी बात, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर payment कर दोगे तो मेरे हिसाब से, जैसे अगर आपको बार बार दिमाग में ये चल रहा होगा कि payment कर दे कि नहीं करे, नहीं करे कि कर दे, कर दे कि नहीं करे, तो आप कर ही देना, ठीक है। और अगर आपके दिमाग में वैसा कुछ नहीं चल रहा होगा कि करे या ना करे कोई मतलब नहीं, तो फिर मत करना। लेकिन हाँ, दिमाग में अगर चल रहा है तो जरूर करना, क्योंकि अगर वैसा कुछ दिक्कत हो जाता है बाद में तो आपको बहुत अफसोस आएगा, ठीक है।
तो आशा करते हैं कि मेरे को लगता है कि जितना आपको समझाने का था समझा दिए हैं, ठीक है। बाकी बात आप खुद से भी सोच लेना, घर में भी बैठ के विचार कर लेना, अपने गार्जियन से भी विचार विमर्श ले लेना कि क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ठीक है। और देखो payment जो करोगे ना ड्राफ्ट, मेरे को ऐसा लगता है कि अगर जो पटना उटना के आसपास है या फिर जिसको कि आने जाने का सुविधा है तो पटना जाके डायरेक्ट उसके काउंटर पे ही कर देना। और काउंटर पे अगर करोगे तो एक चीज़ जरूर करना कि जो ड्राफ्ट और जो लेटर आप वहाँ दोगे उसका जीरोक्स कॉपी करवा के रखना और ओरिजिनल वाला उसको उसके काउंटर पे दे देना। वहाँ लेने के लिए एक लेडी बैठी रहती थी, हम लोग जब एप्लीकेशन देने के लिए गए थे एक चीज़ का, तो वहाँ लेडीज थी और उससे हम अपने एप्लीकेशन के जीरोक्स करवा के उससे एक रिसीविंग ले ली। रिसीविंग मतलब क्या होता है, जो हमारे पास जीरोक्स रहता है उस पर उसका स्टैम्प लगा देता है, ठीक है। वो करवा के ले लोगे ना तो वो आपके पास एक प्रूफ रहेगा भविष्य में। मान लो कभी ऐसा कोई नोटिफिकेशन निकाल दे कि आपने payment नहीं किया था तो तुम दिखा सकते हो, ठीक है। तो बाकी इतना चीज़ है, दो तीन चीज़ जो था, एक चीज़ जिसका साइबर जो खुद से किया है तो उसको तो पता ही चल जाता है, साइबर कैफे के थ्रू जो किया है या और किसी के थ्रू किया है उसी को नहीं पता है, ठीक है। या फिर अपने साइबर कैफे वाले से जाके पूछ भी सकते हो भैया ऐसा कुछ हुआ है क्या। इसमें एक संभावना और भी हो सकती है, मेरे को लगता है कि अगर आपका payment लौटता तो आपको कोई तो मैसेज आता ही मेल पे या इधर उधर मैसेज आता ही, लेकिन बहुत ऐसे लोग हैं जो खुद का मेल ना डाल के वो आ, क्या कहता है इसका ही मेल साइबर कैफे वाला भी अपना मेल डाल देता है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारा फॉर्म फिल करने का रहता है तो वो सोचता है कि डाल दे। बाकी बात देखते हैं, हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं अपने तरफ से, जैसा होगा आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, ठीक है। और एग्जामिनेशन रिलेटेड हम लोग पता करने के लिए भेजे थे कि एग्जामिनेशन रिलेटेड कुछ बात कब होगा नहीं होगा, तो उसके रिगार्डिंग एक दो दिन में पता चल जाएगा कि एग्जामिनेशन का बात हम लोगों को कब पता चलेगा कि कब होगा नहीं होगा, तो वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और भी कुछ आपको दिक्कत लगता है तो मेरे को ज़रूर बताओ, कोशिश करेंगे जितना हो सके आपके लिए ज़रूर करेंगे, ठीक है। पढ़ने से या मॉक टेस्ट में कम नंबर आ रहा है या फिर पढ़ने में मन नहीं लग रहा, कैसे तैयारी करें, अगर कुछ आप पूछना चाहते हो तो आप ज़रूर खुल के पूछो, ठीक है। बाकी बात आपके आपको बहुत हेल्प करेंगे जितना होगा। BSSC Rahul solution करके मेरा टेलीग्राम चैनल है, जुड़ सकते हो। वहाँ फालतू कोई चीज़ डालते नहीं है, ठीक है। ऐसा कि कुछ फालतू डाल दे नहीं डाल दे आपको प्रॉब्लम होगा। देखो प्रॉब्लमेटिक कभी भी नहीं आपको करेंगे, जितना जेन्यून चीज़ है उतना आपको बताएंगे। और देखो जानना जरूरी है, आपको कभी कभी लगता होगा कि वीडियो देख रहे हैं तो मेरा टाइम पास हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है, जानना जरूरी है। कुछ कुछ चीज़ जैसे आप राजस्व कर्मचारी के बारे में पिछले दिनों वीडियो बनाए, फिर फलेरिया इंस्पेक्टर के बारे में वीडियो बनाए, तो ये सब जब आप जानोगे तो आपके अंदर एक उत्सुकता जगेगा, ठीक है, जिससे फिर आपको पता चलेगा कि हाँ इस जॉब में जाएंगे तो कैसा रहेगा, मेरे लिए ठीक रहेगा कि नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये सब बात आपको पता चलेगा सब कुछ। और वीडियो देखने, जैसे आप जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हो उसका वीडियो देखने से कभी भी टाइम पास नहीं होता, वो कुछ ना कुछ आपको फ़ायदा ज़रूर करता है, ठीक है। बाकी बात कोशिश कर रहे हैं कुछ क्वेश्चन खुद से ऑब्जेक्टिव टाइप बनाने का, लूसन वूसन पढ़ के, और होगा तो आपके साथ शेयर करेंगे, ठीक है, ताकि आपको फ़ायदा हो, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, और कुछ लगता है तो मेरे को जरूर बताओ, ठीक है। चलो बाय।